So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे REC Ltd के बारे में। साथ ही गाइस बात करेंगे एक ऐसे शेयर के बारे में जो यहाँ पर आपको सत्रह रुपये का डिविडेंड देने वाला है, और साथ ही गाइस बात करने वाले एक ऐसे शेयर के बारे में जो बिल्कुल टेन एच टू टू का यहाँ पर स्प्लिट भी होगा। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए होने वाला है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें वीडियो की शुरुआत हम यहाँ पर REC के साथ करेंगे जिसने आज एक सौ तेईस रुपये के लेवल पे क्लोजिंग दी है। यहाँ पर आप देख सकते हो one point thirty five rupees के अराउंड शेयर में हमें एक फॉल देखने को मिला है one point zero nine percent के बेसिस पे। सो बिल्कुल गाइस one point zero nine percent के बेसिस पे यहाँ पर गिरावट है। और यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस वन मंथ के टाइम फ्रेम पर शेयर में क्या हमें देखने को मिलता है। वन मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो नौ रुपये तक की ग्रोथ हमें देखने को मिली है। और साथ ही अगर बात करें seven point eighty nine percent के बेसिस पे ग्रोथ है। और यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस स्टॉक में यहाँ से एक फॉल है, बट वही अगर देखें इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो यहाँ से अच्छे पॉजिटिव मोमेंटम्स हमें देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई, यहाँ से गिरावट आई, तो यहीं से ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर की ओर जा सकता है, अच्छे मोमेंटम बता सकता है। और लास्ट सिक्स मंथ में भी अगर आप देखते हो तो शेयर यहाँ पर आप देखो twenty six point ninety two rupees के अराउंड यहाँ पर ग्रोथ है इस शेयर में twenty eight point zero two percent के बेसिस पे। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो शेयर में एक गिरावट यहाँ से नजर आई, cup and handle type pattern बना और यहीं से सस्टेन करके ये शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। और यहाँ पर ये कंसोलिडेट कर रहा है और कंसोलिडेशन के बाद ये शेयर ऊपर की ओर एक मोमेंटम बता सकता है। सो यहाँ पर अगर देखें तो REC यानी REC Ltd में यहाँ पर बोर्ड की मीटिंग होने वाली है। बिल्कुल गैस बोर्ड मीटिंग होने वाली है, इस हफ्ते के आसपास हो सकती है। और वही अगर आप देखो REC Ltd board will meet next week on Monday January thirty twenty twenty three. तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें अगले हफ्ते यहाँ पर मीटिंग होने वाली है REC Ltd की। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे इंटीरियम डिविडेंड के लिए आ, कुछ तारीख यहाँ पर फिक्स हो सकती है। वही अगर देखा जाए तीस जनवरी काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यहाँ पर होने वाला है REC के शेयर होल्डर्स के लिए। और क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अनाउंस होते हुए हमें नज़र आएंगे। और गाइस साथ ही अगर देखें तो स्टॉक एक टाइम पे यहाँ पर अगर देखें टू फिफ्टी के अराउंड ट्रेड करता था, to, to, to fifty plus trade करता था। और उसके बाद इस शेयर में अगर देखें स्प्ली यहाँ पर बिल्कुल शेयर में बोनस हमें मिला। ये बोनस था वन एस टू थ्री के अराउंड का, यानी अगर देखें आपके पास अगर इस कंपनी के तीन शेयर्स थे और तीन शेयर्स के बदले आपको एक बोनस का शेयर मिला था, जिस वजह से इसके शेयर में भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर करेक्शंस हुए। उसके बाद ये शेयर इस पर्टिकुलर प्राइस पे एक सौ तेईस के अराउंड ट्रेड कर रहा है। आज के वॉल्यूम की बात करूँ तो वॉल्यूम आज हमें कम देखने को मिला, फोर्टी लाख, फोर्टी वन लाख के अराउंड की ही डिलीवरीज हमें देखने को मिली। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं उसमें भी आप देखो तो यहाँ पर आप देख सकते हो सिक्सटी टू परसेंट लोग हैं जो शेयर में बाय करने के लिए उनकी ओर से कहा जा रहा है, थर्टी एट परसेंट लोग हैं जिनकी ओर से इस शेयर में यहाँ पर आप देखो तो सेल करने के लिए कहा जा रहा है। तो ये कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और वही अगर देखिएगा तो यहाँ पर तीस जनवरी 2023 यहाँ पर बिल्कुल क्वार्टरली रिजल्ट्स भी इसमें हमें अनाउंस होते हुए दिखेंगे। साथ ही अगर देखें तो इंटरिम डिविडेंड भी हमें अनाउंस होता दिखेगा। बिल्कुल यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स भी आ रहे हैं, साथ ही यहाँ पर डिविडेंड भी आ रहा है, तो बिल्कुल आपको रेडी रहना है। बिल्कुल यहाँ पर डबल धमाका हो सकता है और REC Ltd एक बेहतरीन कंपनी है, तो बिल्कुल आप इसमें भी पॉजिटिव रह सकते हो। सो लेवल्स इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स को हम पहले डिस्कस करेंगे। सो, कल अगर देखें, कल मैंने कहा था कि यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो शेयर में, बट कब तक आपको पॉजिटिव रहना है, जब तक ये इस ट्रेड लाइन के अप आप ट्रेड कर रहा हूँ, बिल्कुल इस ट्रेड लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा हूँ, बट यहाँ पर इसने बना दिया एक डबल टॉप और उसके बाद यहाँ पर स्टॉक में एक फॉल हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो एक head and shoulder type pattern भी इसमें क्रिएट हुआ था, उसके बाद शेयर में ब्रेकआउट मिला, उसके बाद अच्छा मोमेंटम हमें देखने को यहाँ पर मिला। बट उसके बाद अगर देखिएगा तो यहाँ पर हमें लग रहा था कि एक सस्टेन करके ऊपर की ओर के मोमेंटम बताएगा, <clears throat> बट वही अगर देखें तो स्टॉक में इसी लेवल से एक ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला, स्टॉक में एक ब्रेकडाउन आया है, तो यहाँ से एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो गाइज़ यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो ये तो एक लेवल है जिस पे सपोर्ट लेगा, या फिर एक लेवल है जिस पे सपोर्ट ले सकता है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक में एक फॉल आ सकता है। इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके या तो ऊपर जाएगा, इस लेवल पे या तो ब्रेकडाउन के बाद सीधा शेयर नीचे की ओर आ सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना होगा। सो लेवल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर तो बिल्कुल गाइस मैंने इस लेवल से ट्रेड लाइन बनाई थी और मैंने क्लियरली कहा था कि ब्रेकडाउन अगर आता है तो फॉल आ सकता है। तो गिरावट की बात करें तो 120 के अराउंड भी ये शेयर में सपोर्ट लेता हुआ ये शेयर हमें मिल सकता है। और ख़ास अगर देखें 126 का भी एक इंपॉर्टेंट लेवल था जिस पे काफ़ी टाइम से रिजेक्शन हमें मिल चुके थे। यहाँ पर भी अगर देखें ऑलरेडी एक ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर गया था, यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाना था, बट यहीं से डाउनफॉल आ सकता था। और यहाँ पर अगर देखें एक सौ बीस रुपये के अराउंड शेयर यहाँ पर सपोर्ट लेगा। और बिल्कुल गाइज यहाँ पर अगर देखें काफ़ी हद तक भी गिरावट आ सकती है। स्टॉक अगर देखें एक सौ आठ रुपये के अराउंड भी सपोर्ट लेता हुआ नजर आ सकता है, बट उसके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, इसे ब्रेक करना होगा। यहाँ पर अगर ये नीचे आता है तो 120 के लेवल को ब्रेक करना होगा। तो गाइज यहाँ पर 120 के नीचे आपका स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। बट वही अगर देखें इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स पॉजिटिव आ गए और यहाँ पर डिविडेंड भी तगड़ा मिल गया तो बिल्कुल गाइज यहाँ पर शेयर ऊपर की ओर का अपना जो मोमेंटम है वो ऊपर की ओर कर सकता है। और यहाँ से बिल्कुल आप देख सकते हो अपसाइड डाउन मोमेंटम हो रहा है तो हो सकता है नीचे की ओर आए और यहीं से ऊपर की ओर जा सकता है। तो कल इसे नीचे भी अगर आना होगा तो इस लेवल को ब्रेक करना होगा, इस लेवल को ब्रेक होना करना होगा। तो कई सारे लेवल्स हैं यहाँ पर। काफ़ी दिनों के लिए अगर देखें सपोर्ट रेजिस्टेंस का गेम भी हमें देखने को मिल सकता है। कुछ दिनों तक अपसाइड डाउन मोमेंटम हो सकते हैं, रिजल्ट्स तक की मैं बात कर रहा हूँ। अगर ये 120 के लेवल को ब्रेक कर देता है तो एक फॉल आएगा और 108 के अराउंड ये शेयर आ सकता है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। और यहाँ पर गाइस वन वीक के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो स्टॉक में ऐसी सिचुएशंस पहले भी कई सारी क्रिएट हुए हैं। यहाँ पर भी शेयर ने हाई लगाया था, बट उसके बाद सडनली स्टॉक ने हाई लगा के नीचे की ओर आ गया। 108 रुपये के लेवल से फिर से ऊपर की ओर गया और यहीं से ऊपर की ओर ये शेयर जाता हुआ हमें नजर आ सकता है। और वही अगर देखिएगा इस तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो स्टॉक क्या ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर पहले कंसोलिडेट किया, स्टॉक ऊपर गया, फिर यहाँ पर एक cup and handle type pattern बनाया, फिर स्टॉक यहीं पे सस्टेन करके ऊपर जा सकता है और सीधा यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम क्रिएट हो सकता है। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिएगा इस तो बिल्कुल ये कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहीं से ऊपर की ओर मोमेंटम आ सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। और वही अगर आप देखते हो तो यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक में एक falling wedge type pattern create हुआ, उसके बाद एक ब्रेकआउट मिला, एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन करके ऊपर जा रहा है और यहीं से सस्टेन करके और बड़े मोमेंटम हमें क्रिएट होते हुए नजर आएंगे। और वही आप देखो तो स्टॉक में आप देखा जाए तो स्टॉक में पहले यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है और यहाँ से भी हमें रिजेक्शन मिल सकता है। यहाँ फिर हमें एक ब्रेकआउट यहाँ से मिल सकता है, तो ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर की ओर यहाँ पर एक मोमेंटम क्रिएट कर सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सो यहाँ पर अगर देखें तो सपोर्ट मिलेगा, यहाँ पर अगर देखें रिजेक्शंस मिलेगा, एक ब्रेकआउट मिलेगा और यहीं से शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। यहाँ पर 160 से लेके 170 रुपीज़ के अराउंड के लेवल भी अचीव हो सकते हैं। और साथ ही गाइज यहाँ पर आप देखोगे तो बिल्कुल एक रेंज क्रिएट यहाँ पर हो रही है, तो इस रेंज में शेयर ब्रेकआउट देके ऊपर की ओर का मोमेंटम बता सकता है। इस चीज़ का ध्यान रखना होगा। अब बात करेंगे डिविडेंड शेयर की, तो बिल्कुल जो डिविडेंड दे रहा है उसका नाम है यहाँ पर थ्री सिक्सटी वन वैम लिमिटेड का नाम है इसका, one thousand nine hundred and seventy four forty seven rupees के अराउंड एक क्लोजिंग देता हुआ आज नजर आया। बिल्कुल डिविडेंड दिया जा रहा है सत्रह रुपये पर इक्विटी शेयर का। और गाइस साथ ही हम बात करेंगे एक स्प्लिट शेयर का भी, और श्री श्रीजी ट्रांसलॉजिस्ट इसका नाम है, 390 का ये शेयर है, छः महीने में दे चुका है तगड़ी रिटर्न एक सौ उनसठ रुपये के अराउंड के। टेन एस टू टू का यहाँ पर स्प्लिट होगा, यानी अगर आपके पास इस कंपनी के दो शेयर है तो वो दो शेयर दस शेयर में यहाँ पर टूटने वाले हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.